हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बच्चों का मनपसंद सैंडविच। तो ये है अंडा सैंडविच dhokla, जो कि बच्चों का बहुत मनपसंद है। इसे आप बच्चे का टिफ़िन में भी बना के दे सकते हैं या फिर घर पे ही खाने के लिए नाश्ते में आप इसे बना सकते हैं। लेकिन बच्चों को बहुत पसंद आता है ये सैंडविच वगैरह बना के देना लंच में, तो वो बहुत पसंद करते हैं। तो आज उन्हीं को उन्हीं लोग के लिए है ये। तो यहाँ पे देखिए कुछ सामान लिए हैं सैंडविच को बनाने के लिए हम। तो पहले हम अंडा बनाएंगे क्योंकि अंडा सैंडविच है। तो दो अंडे को डाली हूँ मैं इसमें और लाल मिर्च पाउडर डाले हैं आधा चम्मच, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। तवा गर्म हो गया था, उसमें ऑयल डाल के इसे हम पका लेते हैं। तो हम पतला अंडा बनाएंगे हम, ठीक नहीं ज़्यादा, हमें पतला ही चाहिए। तो ये एक साइड से हो गया है, अब इसे हम पलट करके और दूसरे साइड से बना लेंगे हम। आप चाहे तो इसका भुर्जी भी बना सकते हैं। अगर आप चीज़ वगैरह डाल रहे हैं ना इस सैंडविच में, तो आप इसका भुर्जी बना के भी डाल सकते हैं अंडे का। अगर चीज़ नहीं डाल रहे हैं, आपके बच्चे ज़्यादा अंडे पसंद करते हैं, तो आप इस तरह बनाएं। तो अंडा हो गया था, उसे ठंडा होने के लिए रखें। अब पैन में रखी थी गैस पे, उसमें गर्म हो गया था, ऑयल डाली हूँ, पहले जीरा डाली, उसके बाद लहसुन, हरी मिर्च, इसे थोड़ा सा पका लिए हैं। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो प्याज रफली चॉप किए हैं हम और बड़ा साइज़ का प्याज था, एक ही प्याज डाली हूँ मैं। इसे भी थोड़ा सा दो मिनट तक हम पका लेंगे ताकि ये अच्छा से नरम हो जाए। और कुछ सूखे मसाले जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर है, काली मिर्च का पाउडर है और गरम मसाला पाउडर, बस इतने ही मसाले हमें इसमें ऐड करना है। और नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें पत्ता गोभी डाल देंगे। पत्ता गोभी को बहुत बारीक बारीक काटना है। आप चाहें तो पत्ता गोभी और, और भी कुछ सब्जियां छोटा छोटा सा काट के इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मसाले के साथ इसे मिक्स करने के बाद मैं थोड़ा सा पानी डाल दी, उसे ढक के पकने दी। और यहाँ पे मैं एक कप ली हूँ सूजी और इसमें दो चम्मच मैं डालूँगी बेसन। अब इसमें कुछ मसाले ऐड कर रही हूँ, लाल मिर्च पाउडर और नमक और धनिया, धनिया भी मैं डाली हूँ, सॉरी, ये हल्दी पाउडर। धनिया नहीं डालना है, लाल मिर्च पाउडर डालना है और डालना है हल्दी पाउडर। उसके बाद हम एक कप पानी इसमें मैं डाल के इसको मिक्स कर ली हूँ। तो उसके बाद इसे सेट होने के लिए रखेंगे, ये थोड़ा देर में थिक हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए ये पानी इसका ड्राई हो गया था, इसमें थोड़ा सा मैं कुछ सॉस डाल रही हूँ, जैसे टमाटर सॉस है और सोया सॉस है। आप चाहें तो चिल्ली सॉस भी डाल सकते हैं।
तो इसे हम पका लेते हैं। डालने के बाद हम ज़्यादा नहीं, दो मिनट तक पकाएँगे और पाँच मिनट तक हम इसे ढक के बनाए थे ताकि जो पत्ता गोभी था अच्छी तरह से नरम और सॉफ्ट हो गया है। तो ये हो गया दो मिनट। उसके बाद मैं इसमें धनिया पत्ता डाल के और गैस को मैं बंद कर लूँगी। बंद करने के बाद उसे ठंडा होने देंगे। अब यहाँ पे मैं चार कटोरी ली हूँ, उस सभी को तेल से ग्रीस कर ली हैं और यहाँ कुछ ब्रेड का स्लाइस लिए हैं। अब क्या करेंगे, कटोरी से हम उसी का नाप से इसे हम काट लेंगे ब्रेड को, और जो अंडा है ना उसे भी हम काट लेंगे बस सेम नाप से हम। इसीलिए मैं इस तरह का अंडा बनाई थी। और जब मैं इसे पतला बनाई हूँ ना, पतला बनाने से क्या होगा, जब मैं ऊपर से इसमें रवा का जो घोल है ना वो डालेंगे तो अंदर तक चल जाएगा, इस वजह से पतला हम बोली थी बनाने। तो यहाँ पे देखिए वो दोनों को मैं काट के रेडी कर ली हूँ। देखिए ये भी थोड़ा पतला था तो इसको पानी डाल के मैं पतला कर ली हूँ, मतलब ठीक हो गया था। तो अब यहाँ पे कटोरी, सभी कटोरी में पहले ब्रेड डालेंगे, उसके ऊपर सॉस डालेंगे और सॉस को डालने के बाद क्या करेंगे, थोड़ा सा फैला देंगे हम। अगर आपको बहुत चटपटा चाहिए तीखा तो इसमें आप चिली सॉस भी डाल सकते हैं या फिर हरी मिर्च भी डाल सकते हैं काट के। और जो पत्ता गोभी मैं पका के रखी थी ना मसाले के साथ, वो हम डाल देंगे। डालने के बाद इसे फैला देंगे। तो हो गया पहले ब्रेड, उसके बाद पत्ता गोभी। अब जो अंडा का जो स्लाइस काट के रखे थे ना वो डाल देंगे हम। डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसके ऊपर प्याज रखेंगे। देखिए मैं इसे प्याज काट ली हूँ, जिस तरह के सलाद के लिए हम काटते हैं ना गोल गोल, उसी टाइप का काट के इसमें डाल दी हूँ। आप चाहे तो इसमें टमाटर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ प्याज को ही डाली हूँ। और इधर देखिए इसमें मैं एक पैकेट में डाल रही हूँ इनो। इनो डालने के बाद हमें इसे रखना नहीं है, बस मिक्स करेंगे और सभी कटोरियों में हम इसे फिल कर देंगे, भर देंगे सभी में, ऊपर तक भरेंगे हम। उसके बाद और गैस पे मैं पानी को रखी हूँ गर्म होने के लिए, उसमें उबाल आ गया है। तो इसको हम जिस तरह के dhokla पकाते हैं ना, बस सेम वही प्रोसेस है, लेकिन इसको सैंडविच के जैसा हमें बना के और पकाना है। तो बच्चे ऐसे भी dhokla पसंद करते हैं और सैंडविच के नाम पे भी वो बहुत खुश होते हैं। तो आप इस तरह बना के उन्हें देना तो बहुत पसंद करेंगे, बहुत चाव से खाएंगे वो। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक छन्नी को मैं रख दी हूँ ऊपर से। अब इसके ऊपर सभी कटोरियों को सेट कर दूँगी और करने के बाद हम ढक के इसे हम बीस मिनट तक पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। इसे हम पकने देंगे ढक के, उसके बाद चेक करके देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए बीस मिनट हो गया था और मैं गैस भी बंद कर दी थी चेक करके, लेकिन मैं दिखा रही हूँ। देखिए चाकू पूरा क्लीन आया है, ये पक गया। अब हम क्या करेंगे, चाकू से साइड साइडों में इसे हम निकाल लेंगे, ढीला कर लेंगे ताकि हमें निकालने में आसानी हो। और यहाँ पे देखिए कितना अच्छा सभी निकल के तैयार हो गया है। तो फटाफट रेडी हो गया हमारा सैंडविच, अंडा सैंडविच dhokla. आप लोग को कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा।